नमस्कार दोस्तों, मैं निधि रतन, आप देख रहे हैं National Dastak. पिछले कुछ दिनों से आपने मीडिया की चापलूसी तो मोदी जी के प्रति देख ली होगी, लेकिन बॉलीवुड अभिनेत्री और अभिनेताओं की जो चापलूसी है वो एक हफ्ते से कुछ दौरान से SOCIAL MEDIA पे इस कदर वायरल हो रही है कि सीधा तौर से पता चलता है कि किसकी, कौन मोदी का फॉलोवर है और कौन मोदी को सपोर्ट करता है और कौन जनता के हित में है। जी हाँ, बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत ने ट्वीट को लेके और पंजाबी सिंगर जो DILJIT DOSANJH हैं उनकी जो कंट्रोवर्सी वार्तालाप है उससे वो काफ़ी हाईलाइट रहे हैं और SOCIAL MEDIA पे काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है। उनका कहना है, कंगना रनावत ने एक भद्दी टिप्पणी की है किसान आंदोलन को लेके, उसमें एक बुजुर्ग महिला के ऊपर उन्होंने अपने बेतुके, ये ये कहें कि उनको बोलने की तमीज़ तो है नहीं, तो बेतुके सवाल ही बोल सकते, बेतुके शब्दों से उनको जिस कदर एक भद्दी टिप्पणी करते हुए उन्होंने बोला है कि ये लोग सौ रुपये में भाड़े पे बुलाए गए आंदोलनकारी हैं, प्रदर्शनकारी हैं, और उन्होंने इस महिला का कंपैरिजन सीधा शाहीन बाग की बिल्किस बेगम से किया है। मतलब आप देख सकते हैं कि कंगना रनावत जो है वो एक सवर्ण जाति से आती हैं, मनुवाद जाति से आती हैं, और उनका जो प्रचंड रूप है जाति को लेके किस कदर सामने आ रहा है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतनी ज़्यादा एडवांस प्रोग्रेसिव सिटी में रहने के बाद जब कंगना जैसी महिला का माइंडसेट नहीं बदल सकता, तो आप सोचिए कि रूरल जगह की अगर हम बात करें, ग्रामीण इलाकों की, वहाँ पे जातीय भेदभाव किस कदर अपनी चरम सीमा पर होगा। यहाँ पे मोदी जी ये सब जो चीज़ें हो रही हैं, कंगना जो कुछ भी अपने ट्वीट पे लिखती हैं, चाहे देश के विरोध में हो चाहे जनता के विरोध में हो, लेकिन इसके लिए कोई सवाल नहीं उठाएगा। इसके लिए ये तो इसके लिए कोई सवाल नहीं उठाएगा, बल्कि ना ही SOCIAL MEDIA को लेके। लेकिन हाँ, एक आंदोलनकारी व्यक्ति अगर SOCIAL MEDIA पे कुछ लिखता है अपने अधिकारों को लेके, अपने राइट्स को लेके, तो उसको योगी सरकार हो चाहे मोदी सरकार हो, रातों रात गायब करवा देती है। और बहुजन पत्रकारों की तो बात ही नहीं कर सकते हम, बहुजन पत्रकार तो जेल की सलाखों के पीछे कब पहुंच जाएं इसका तो अंदाजा ही नहीं लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मीडिया किस कदर चापलूसी करने पे लगी है और इसमें जो अपनी भागीदारी पूर्ण रूप से निभा रहे हैं, सबको राजनीति का जो चस्का लगा है, इसमें अभिनेत्री और अभिनेता बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। आप देख सकते हैं ऐसे तमाम बॉलीवुड इंडस्ट्री के जो लोग हैं उसे जनता की मतलब से को, कोई मतलब, जनता की परेशानियों से कोई मतलब नहीं है, वो अपनी राजनीतिक फ़ायदे के लिए मोदी के सपोर्ट में बेतुके बयान देते हैं, चाहे वो जनता को उसका लाभ हो रहा हो या ना हो। और मैं कंगना से कहना चाहूँगी कि अगर वो खेत में काम करना जानती, अगर वो गरीब, गरीबी स्थिति से गुजरी होती तो वो जानती शायद उस बुज़ुर्ग महिला का दर्द। मुझे तो शर्म आती है कि एक महिला होने के नाते आप ऐसे महिला पे, एक बुज़ुर्ग महिला पे कैसे भद्दे टिप्पणी कर सकती हो। मुझे तो कंगना को लेके कभी-कभी अचंभा होता है कि उनको बॉलीवुड इंडस्ट्री में भले ही उन्होंने नाम कमाया हो, लेकिन अपनी जो SOCIAL MEDIA को लेके उनकी जो समझ है, समाज के प्रति जो उनकी समझ है, वो बहुत ही घटिया है। मैं आप सभी से कहना चाहूँगी कि मीडिया का तो बहिष्कार कर ही रहे हैं, लेकिन मीडिया के साथ आप ऐसे घटिया मानसिकता वाले बॉलीवुड इंडस्ट्री के अभिनेता और अभिनेताओं की, अभिनेत्रियों की बाइकॉट कीजिए, क्योंकि हमने उन लोगों को सर पे चढ़ा के भेजा हुआ स्टार बनाकर, और वो लोग इस कदर अब उस चमक में खो गए हैं कि जनता के लिए बेतुके बयान देंगे। आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है कंगना रनौत को लेके और उनके लेटेस्ट जो ट्वीट्स हैं जनता के प्रति और जिस कदर किसानों के विरोध का वो लगातार सवाल जवाब करती रहती हैं, उसको लेके अगर आप कुछ सोचते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।